रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने प्रदेश के अलग अलग स्थानों पर किया चुनाव प्रचार। कहा, अग्निवीर को लेकर झूठ फैला रही है कांग्रेस, वापस आने वाले सभी अग्निवीरों को मिलेगा सेवा का अवसर। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने चरखी दादरी में जनसभा को किया संबोधित। भाजपा पर साधा निशाना। कहा, हरियाणा में अपनी असफलताओं को छिपाने के लिए बदला मुख्यमंत्री का चेहरा। जजपा नेता दुष्यंत चौटाला ने उचाना में आयोजित रैली को संबोधित करते हुए कहा, मेरे खिलाफ हुआ दुष्प्रचार, पर्ची व खर्ची से बनते हैं भाजपा और कांग्रेस के मुख्यमंत्री। और चुनाव प्रचार के अंतिम पड़ाव में सभी राजनीतिक दलों के बड़े नेताओं ने दिखाया अपना दमखम। केंद्रीय मंत्री शिवराज सिंह चौहान, कांग्रेस नेता प्रियंका गांधी व बसपा प्रमुख मायावती ने प्रदेश में की चुनावी जनसभाएं। नमस्कार, मैं हूं आरजू। अब समाचार विस्तार से। विधानसभा चुनाव के अंतिम चरण में राजनीतिक सरगर्मियां अपने चरम पर हैं। आइए एक नजर डालते हैं प्रदेश में हो रही चुनावी हलचलों पर। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने आज पिहोवा विधानसभा में भाजपा प्रत्याशी के पक्ष में चुनावी प्रचार किया। इस दौरान उन्होंने लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि कांग्रेस अग्निवीर योजना के नाम पर झूठ फैला रही है। कई देशों में ऐसी योजना है। उन्होंने रक्षा मंत्री के नाते आश्वस्त किया कि वापस आने वाले सभी अग्निवीरों को सेवा का अवसर मिलेगा। कांग्रेस लोगों में भ्रम फैलाकर उनका समर्थन हासिल करना चाहती है। कांग्रेस की नीति पहले अपना घर भरने की है। उन्होंने कहा कि लोकसभा चुनाव में भी कांग्रेस ने आरक्षण और संविधान बदलने के नाम पर झूठ बोला, इसलिए इन पर विश्वास नहीं किया जा सकता।
मैं यकीन दिलाना चाहता हूं कि यह कांग्रेस के लोग जो गुमराह कर रहे हैं, मेरे बहने भाइयों, अग्निवीर के जो जवान हैं उनको रिटायर होने के बाद सेवा का अवसर मिलकर रहेगा, यह मैं आपको विश्वास दिलाता हूं, भरोसा दिलाता हूं। अनाप शनाप की बातें फैलाकर लोगों के अंदर भ्रम पैदा करके यह जनता का समर्थन हासिल करने की कोशिश करते हैं। इनका यही है, पहले जनता को लूटो, फिर उसके बाद अपना घर भरो और फिर अपनों का घर भरो, जो हमारे साथी सहयोगी हैं उनका घर भरो। यही जो है कांग्रेस की नीति रही है। आपने देखा होगा लोकसभा के चुनाव में इन्होंने अफवाह फैला दी और यह कहा भारतीय जनता पार्टी की केंद्र में सरकार बन जाएगी तो भारत के संविधान में परिवर्तन कर देंगे, भारत का संविधान बदल देंगे।
भाजपा सरकार की उपलब्धियों को गिनाते हुए रक्षा मंत्री ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में भारत विश्व की पांचवीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बना और 2027 तक तीसरी सबसे बड़ी बनकर रहेगा। हरियाणा के लोगों को इन नॉन स्टॉप विकास की गति को रुकने नहीं देना है। इससे पहले रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने सढौरा विधानसभा से भाजपा प्रत्याशी बलवंत सिंह के पक्ष में बिलासपुर में जन आशीर्वाद रैली में वोट की अपील की। उन्होंने कहा कि हरियाणावासी विपक्ष के बहकावे में न आए। केंद्र में भाजपा के सत्ता में आने से पहले भारत की बात को दुनिया में गंभीरता से नहीं लिया जाता था, लेकिन आज पूरा विश्व भारत की बात को सम्मानपूर्वक सुन जाता है। प्रदेश में भाजपा सरकार द्वारा बिना पर्ची व खर्ची के योग्य युवाओं को नौकरियां दी गई हैं।
विपक्ष के बहकावे में किसी भी सूरत में मत आइएगा। बराबर इन लोगों ने देश की जनता को गुमराह करके जनता का समर्थन हासिल किया। और मैं डंके की चोट पर कहना चाहता हूं, हमारे प्रेस के दोस्त भी हैं, हम लोगों ने जब भी घोषणा पत्र में जो कुछ भी कहा है उसको अक्षरशः हम लोगों ने पूरा किया है। मेरे बहनों भाई, भारत के बारे में दुनिया के देशों में क्या धारणा है मेरे बहनों भाई, मैं दावे के साथ कह सकता हूं, दुनिया की नजरों में बहनों भाइयों भारत का कद बढ़ा है। पहले अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर भारत कुछ बोलता था तो भारत की बातों को जिस गंभीरता पूर्वक लिया जाना चाहिए नहीं लिया जाता था, लेकिन आज भारत अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर कुछ बोलता है तो सारी दुनिया कान खोलकर सुनती है कि भारत बोल क्या रहा है।
कार्यवाहक मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने आज कांग्रेस के गढ़ माने जाने वाले गढ़ी सापला किलोई में भाजपा प्रत्याशी मंजू हुड्डा के समर्थन में जन आशीर्वाद रैली को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने कांग्रेस के घोषणा पत्र को झूठ का पुलंदा बताते हुए कहा कि जनता के साथ वादा खिलाफी करना कांग्रेस की आदत है। देश में जहां भी कांग्रेस की सरकारें बनी वहां जनता से धोखा कर किए वायदों से मुकर गए। उन्होंने कहा कि तेलंगाना, कर्नाटक तो दूर है, लेकिन हिमाचल प्रदेश में जाकर कांग्रेस का सच देखा जा सकता है। हिमाचल प्रदेश की सरकार ने अपने कर्मियों को वेतन देने में हाथ खड़े कर दिए हैं।
तेलंगाना में उतारा, फिर कर्नाटक में उतारा। कहा जी 1 लाख युवाओं को हर वर्ष नौकरी देंगे। दूसरा कहा महिलाओं को 1500 रुपए देंगे। तीसरा कहा 300 यूनिट फ्री देंगे। कांग्रेस ने 2 साल सरकार को हो गए हैं, एक भी यूनिट फ्री नहीं करी और यूनिट के रेट बढ़ा दिए, बिजली के दाम बढ़ा दिए। एक भी महिला को 5 पैसा नहीं दिया, एक भी छोरा नौकरी नहीं लगा। उल्टा सरकार ने ये बयान दिया कि जो कर्मचारी हमारे पास हिमाचल में लगे हुए हैं उनको सैलरी देने के लिए हमारे पास पैसा ही नहीं है।
उन्होंने विश्वास जताया कि प्रदेश में तीसरी बार भाजपा की सरकार बनेगी और 8 अक्टूबर के बाद कांग्रेस वेंटिलेटर पर चली जाएगी। चरखी दादरी जिले के बाड़ा हलके में आज कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने एक चुनावी रैली को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि जो काम हुड्डा के कार्यकाल में हुए थे उन्हें आज भी लोग याद करते हैं। उन्होंने भाजपा की नीतियों की आलोचना करते हुए कहा कि कांग्रेस ही राज्य के विकास और जनहित के लिए काम करने वाली पार्टी है। उन्होंने कहा कि आज महात्मा गांधी और लाल बहादुर शास्त्री की जयंती है, जिन्होंने हमें सत्य और अहिंसा का पाठ पढ़ाया, लेकिन आज के सत्ताधारी लोग झूठ बोलते हैं। हरियाणा किसानों और जवानों की धरती है, लेकिन 10 साल में डबल इंजन सरकार ने जवान और किसान दोनों को बर्बाद कर दिया। भाजपा ने प्रदेश में अपनी सरकार की असफलताओं को छिपाने के लिए मुख्यमंत्री का चेहरा ही बदल दिया, लेकिन लोग अब समझ चुके हैं, इस बार हरियाणा की जनता ने कांग्रेस की सरकार बनाने का मन बना लिया है।
अरे हरियाणा के लोग इतने बुद्धिमान हैं, वो सोचते हैं, समझते हैं कब किसको वोट देना। अब आपकी बारी नहीं है, इस बार कांग्रेस की बारी है। और ये हमने 7 वायदे कहने के बाद यही वो कह रहे हैं अपने मैनिफेस्टो में। अरे ये तो तुम कर सकते थे, हमारे हाथ में हुकूमत नहीं, इसीलिए हम बोल रहे हैं कि आने के बाद ये करेंगे। तुम्हारे पास हुकूमत रहते हुए तुम झूठ बोल रहे हो।
जजपा असपा पार्टी द्वारा आज उचाना विशाल जनसभा का आयोजन किया गया। इस अवसर पर जजपा प्रमुख डॉक्टर अजय सिंह चौटाला, नैना चौटाला, दुष्यंत चौटाला और असपा के अध्यक्ष चंद्रशेखर आजाद ने शिरकत की। इस दौरान दुष्यंत चौटाला ने कहा कि चुनाव में मेरे खिलाफ जमकर दुष्प्रचार किया गया। भाजपा और कांग्रेस लोगों को बांटकर सत्ता करना चाहती है, मगर यह समय एक होकर लड़ने का है। दोनों पार्टियों पर कटाक्ष करते हुए उन्होंने कहा कि खर्ची पर्ची की बात करने वाली पार्टी के मुख्यमंत्री ही पर्ची से बनते हैं और कांग्रेस में खर्चा करने वाले मुख्यमंत्री बनते हैं।
मगर एक दुष्प्रचार ऐसा भारी हो गया, और दुष्प्रचार भी ऐसा कि पता नहीं किसान आंदोलन में दुष्यंत इस्तीफा दे देता तो मुख्यमंत्री बन जाता। है प्रचार नहीं है। मेरी प्रार्थना है कि बीजेपी और कांग्रेस के षड्यंत्र में फंसने का काम ना करो। ये आपको फंसाकर बांटना चाहते हैं। ये बीजेपी बारी बारी कहती है पर्ची खर्ची। राजस्थान, मध्य प्रदेश नए नए उदाहरण है। दो नए मुख्यमंत्री बने, शिवराज जी गए, वसुंधरा जी गई, यादव साहब आए, शर्मा जी आए। कैसे आए? दिल्ली से पर्ची आई। अरे थारे मुख्यमंत्री पर्ची से बनते हैं, कांग्रेस पर्ची नहीं भेजती। कांग्रेस जो ज्यादा खर्ची करता है उसको मुख्यमंत्री बनाती है।
केंद्रीय कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कल गुहला विधानसभा में रोड शो किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि एक तरफ हरियाणा के किसान देश के अन्न के भंडार भरते हैं और नौजवान देश की रक्षा के लिए सीमा पर तैनात हैं, वहीं खिलाड़ी ओलंपिक और अन्य अंतर्राष्ट्रीय खेलों में पदक जीतकर देश का नाम ऊंचा करते हैं। उन्होंने कांग्रेस पर निशाना साधते हुए कहा कि कांग्रेस 3C party है, यानी क्राइम, करप्शन और कमीशन। उन्होंने लोगों से भाजपा को वोट देने की अपील करते हुए कहा कि हरियाणा में भाजपा की तीसरी बार सरकार बनेगी।
ये हरियाणा की धरती पंजाब की धरती, ये देश के अन्न के भंडार भरती है। यहाँ के किसानों से सारा देश और दुनिया सीखती है। आप अन्न के भंडार भरते हैं तो दूसरी तरफ सीमाओं पर रह के हमारे जवान भारत माता की सुरक्षा और रक्षा के लिए जान भी कुर्बान कर देते हैं। जब ओलंपिक जैसे खेल होते हैं तो यहीं के खिलाड़ी मेडल भी लेके आते हैं। मेरे बहनों और भाइयों, सरकार मोदी जी के आशीर्वाद और नेतृत्व से किसानों के कल्याण के फैसले करते हुए चली जा रही है। प्रधानमंत्री श्रीमान नरेंद्र मोदी जी के आशीर्वाद से हमने मिनिमम एक्सपोर्ट प्राइस खत्म कर दी। अब बिना प्राइस के हमारा एक्सपोर्ट होगा बासमती।
विधानसभा चुनाव में प्रचार के बीच आज कांग्रेस नेता प्रियंका गांधी ने जुलाना में पार्टी प्रत्याशी विनेश फोगाट के समर्थन में वोटों की अपील की। इस दौरान उन्होंने कहा कि प्रदेश में 10 साल से भाजपा सरकार है, जिसने लोगों से रोजगार छीन लिया, 3 काले कानून लाए, फैमिली आईडी में झूठी आमदनी दिखाकर आमजन को सभी सुविधाओं से दूर कर दिया। ऐसी सरकार को अब टोकने और उसके खिलाफ खड़े होने का समय आ गया है, इसलिए बिना गुमराह हुए कांग्रेस की सरकार बनाने में योगदान दें, क्योंकि आज प्रदेश के कोने कोने में यही आवाज आ रही है।
भ्रष्टाचार की बात करते हैं, मुझे हंसी आती है। पुरानी चीजें, 10 साल पुरानी, पता नहीं क्या क्या बातें करते रहते हैं, हंसी आती है मुझे। अरे इससे बड़ा बड़ा भ्रष्टाचार क्या हो सकता है कि आप ऐसे कानून लाने जा रहे थे जिससे इस देश का किसान पिस जाएगा। उतनी ही शक्ति है जितनी दीपेंद्र जी में है, जितनी मोदी जी में है, जितनी ये संविधान ने शक्ति दी है आपको। ये वोट की शक्ति है, ये वो अधिकार है जिससे आप हम सबको बदल सकते हो, नया नेतृत्व ला सकते हो। आप चाहो तो एक नई सरकार लाओ, भाजपा के एक एक नेता को दिखाओ कि ये असत्य, ये लूट, ये भ्रष्टाचार, ये सब नहीं चलेगा। आपको एक सरकार चाहिए जो आपके लिए दिन रात काम करके दिखाए।
इस मौके पर कांग्रेस प्रत्याशी विनेश फोगाट ने कहा कि मेरे अभी तक के संघर्ष में पूरा देश मेरे साथ खड़ा रहा। जब आपकी यह बेटी विधानसभा जाएगी तो आपकी आवाज पूरी ताकत से उठाएगी। जुलाना क्षेत्र एक नया इतिहास रचने जा रहा है।
जो परिवार मेरा एक इतना बड़ा क्षेत्र जुलाना विधानसभा का, हर दिन जो मैं गांव में निकली हूं, हमारा कारवां, हमारा परिवार, हमारा ये प्यार हमेशा बढ़ता गया है। जब आपकी बेटी विधानसभा में जाएगी तो मैं आपको विश्वास के साथ कह सकती हूँ कि वो आवाज़ जो बनेगी वो आपकी आवाज़ बनेगी। आपके बीच में से जो ये बेटी जाएगी आपके हकों की आवाज़ बन के आपका जो मैंने कुश्ती के क्षेत्र में नाम किया है, आप 5 साल बाद जब मैं दोबारा आपके बीच में आऊंगी यही बड़ा मंच होगा। और मैं दीदी को भी बताना चाहती हूँ, ये जुलाना विधानसभा एक नया इतिहास रचने जा रहा है।
इसके बाद कांग्रेस नेता प्रियंका गांधी बवानीखेड़ा विधानसभा से पार्टी प्रत्याशी प्रदीप नरवाल व इंडिया गठबंधन प्रत्याशी कामरेड ओम प्रकाश के पक्ष में मतदान की अपील करने पहुंची। इस दौरान उन्होंने भाजपा पर निशाना साधते हुए कहा कि हरियाणा में कांग्रेस की सरकार बनते ही दिव्यांगों, बुजुर्गों व विधवा महिलाओं को 6000 रुपये पेंशन देने के साथ ही 300 यूनिट की फ्री बिजली तथा लोगों को 25 लाख रुपए तक का स्वास्थ्य बीमा दिया जाएगा। साथ ही जरूरतमंदों को 100-100 गज के प्लाट देने के साथ ही जातिगत गणना के कार्यों को भी हरियाणा प्रदेश में किया जाएगा।
हमारी सरकार आएगी तो बुजुर्ग, दिव्यांग और विधवा पेंशन जो है उसको हम 6000 रुपए महीने करेंगे। राजस्थान में हमारी सरकार ने एक बहुत अच्छी स्कीम लागू की, उसमें 25 लाख रुपए तक गरीब परिवारों में जिसका भी इलाज कराना था, कोई सी बीमारी हो, उसका इलाज मुफ्त हो रहा था। स्वास्थ्य बीमा जो था वो 25 लाख था। 300 यूनिट बिजली अगर हमारी सरकार आएगी तो आपको
वे जगाधरी विधानसभा से बसपा इनेलो के संयुक्त प्रत्याशी दिलबाग सिंह व दर्शन लाल खेड़ा के समर्थन में जनसभा को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि हमारे गठबंधन की सरकार बनने पर हरियाणा का मुख्यमंत्री अभय सिंह चौटाला होंगे, जबकि 2 डिप्टी सीएम एससी और व ओबीसी वर्ग से होंगे। बीजेपी और कांग्रेस पर हमला बोलते हुए उन्होंने कहा कि दोनों ने जातीय जनगणना को लंबे समय से लटका रखा है। आज़ादी के इतने वर्षों बाद भी केंद्र और हरियाणा में विभिन्न दलों की सरकारें रही, लेकिन हरियाणा में दलितों और मुस्लिमों का लगातार शोषण हो रहा है।
बीएसपी व इनेलो के बने अपने इस गठबंधन के ही सरकार बनाना बहुत जरूरी है। और अब आप लोगों को अपने इस गठबंधन के ही उम्मीदवारों को ज़्यादा से ज़्यादा कामयाब बनाना है और सरकार बनने पर फिर गठबंधन की ओर से आपके हरियाणा प्रदेश का मुख्यमंत्री चौधरी श्री अभय चौटाला जी को ही बनाया जाएगा। जिनके साथ साथ गठबंधन की ओर से बीएसपी का एक डिप्टी सीएम दलित वर्ग का तथा दूसरा डिप्टी सीएम अन्य पिछड़ा वर्ग या अपर कास्ट समाज में से ही बनाया जाएगा। केंद्र सरकार से देश में जातीय जनगणना कराने के लिए भी विशेष अनुरोध करती हूँ। केंद्र में रही कांग्रेसी सरकार ने और अब वर्तमान में चल रही बीजेपी की सरकार ने भी इसे अभी तक भी लटका के रखा हुआ है।
कांग्रेस के राष्ट्रीय महासचिव सचिन पायलट ने कल नांगल चौधरी से कांग्रेस प्रत्याशी मंजू चौधरी के समर्थन में जनसभा को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि भाजपा ने झूठ और पाखंड फैलाकर सत्ता हासिल की और 9.5 साल तक प्रदेश पर शासन किया। जनता में आक्रोश फैलने की भनक लगते ही भाजपा ने मनोहर लाल को हटाकर नायब सिंह सैनी को मुख्यमंत्री बनाया, लेकिन हरियाणा की जनता पढ़ी लिखी है और तीसरी बार इनके बहकावे में आने वाली नहीं है। उन्होंने हरियाणा में कांग्रेस की सरकार बनने का दावा करते हुए कहा कि भाजपा सरकार के पूरे 10 साल पोर्टल बनाने में बीत गए।
चुकी है। आने वाली सरकार कांग्रेस पार्टी की है। बार बार झूठ बोलना, किसान की, नौजवान की, फसल की, बीज की, खाद की, पानी की, सड़क की, शिक्षा की, चिकित्सा की, रोजगार की कोई चिंता नहीं। मैं पूछना चाहता हूं भाजपा के नेताओं से, अगर खट्टर साहब का काम इतना बढ़िया था जो 9 साल तक आपने मुख्यमंत्री रखा, क्या जरूरत पड़ी थी कि 10 महीने पहले उनको आपने बदल दिया? आप समझ गए थे कि हरियाणा में इस बार लहर कांग्रेस की है और कांग्रेस का 3/4 बहुमत से राज आने वाला है। जब राज कांग्रेस का बनने वाला है, शासन कांग्रेस का होगा, तो नांगल चौधरी से प्रचंड बहुमत देकर कांग्रेस पार्टी के उम्मीदवार को जिताकर भेजो ताकि आपके हलके के सारे काम हो सके।
आज 2 अक्टूबर का दिन है और राष्ट्र कृतज्ञ राष्ट्रपिता महात्मा गांधी और लाल बहादुर शास्त्री को नमन कर रहा है। आज राष्ट्रपिता की जयंती का ये 155वां वर्ष है। दुनिया भर के लोग गांधी जी के शांति और अहिंसा संदेशों का अनुसरण करते हैं। वहीं आज देश पूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री की 120वीं जयंती भी मना रहा है। लाल बहादुर शास्त्री के कार्यों और विचारों ने भारत के स्वतंत्रता संग्राम और बाद में देश को आकार देने में बहुत बड़ी भूमिका निभाई थी। आज राजघाट पर बापू की समाधि पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू और उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने आज सुबह श्रद्धा सुमन अर्पित किए। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राजघाट और विजयघाट दोनों जगह पहुंचकर महान व्यक्तित्व को नमन किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहले बापू की समाधि स्थल राजघाट पहुंचे, उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की। वहीं विजय घाट में जाकर उन्होंने देश के पूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री की जयंती पर श्रद्धा सुमन अर्पित किए। उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक ने पृथला विधानसभा से भाजपा प्रत्याशी टेकचंद शर्मा के समर्थन में भनकपुर गांव में जनसभा को संबोधित किया। उन्होंने दावा किया कि हरियाणा में तीसरी बार प्रचंड बहुमत से प्रदेश में भाजपा की सरकार बनने जा रही है। इस विधानसभा से भाजपा प्रत्याशी टेकचंद शर्मा एक तरफ चुनाव जीतने जा रहे हैं और प्रतिद्वंद्वियों की जमानत जब्त होगी।
पूरे प्रदेश में भ्रमण के बाद हम कह सकते हैं कि बीजेपी की तीसरी बार प्रचंड बहुमत की सरकार बन रही है। अभी जहां मीटिंग चल रही है पृथला में, पृथला विधानसभा क्षेत्र में पंडित टेकचंद शर्मा जी एक तरफा चुनाव जीत रहे हैं, विपक्ष की पूरी तरह से यहां जमानत जब्त हो रही है। देखिए, भारतीय जनता पार्टी एक तरफा है। 20-25 दिनों में पूरी तरह से आम जनता ने, हरियाणा के सर्व समाज के लोगों ने, 36 बिरादरी ने मन बना लिया है कि बीजेपी, नरेंद्र मोदी और बीजेपी ही आएगी, प्रचंड बहुमत के साथ आएगी।
कार्यवाहक मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी के समर्थन में लाडवा में एक भव्य रोड शो का आयोजन किया गया, जिसमें मथुरा की सांसद एवं अभिनेत्री हेमा मालिनी शामिल हुई। लाडवा के जिंदल पार्क से शुरू हुआ यह रोड शो रादौर रोड पर 2 किलोमीटर तक निकाला गया। इस रोड शो में हजारों की संख्या में भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता और समर्थक उत्साह के साथ शामिल हुए। उधर थानेसर से भाजपा उम्मीदवार सुभाष सुधा के समर्थन में रोड शो का आयोजन किया गया, जिसमें पूर्व केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर शामिल हुए। इस अवसर पर अनुराग ठाकुर ने कहा कि सुभाष सुधा ने कुरुक्षेत्र के विकास में बहुत बड़ा योगदान दिया है। इस बार फिर सुभाष सुधा को जनता भारी बहुमत से जिताएगी, जिससे कुरुक्षेत्र और हरियाणा के विकास में और ज्यादा तेजी आएगी।
पार्टी के लोकप्रिय उम्मीदवार सुधा जी, जो हमारे मंत्री भी रहे और भारतीय जनता पार्टी के लोकप्रिय उम्मीदवार भी हैं, जनता के लिए अनेकों कार्य उन्होंने अपने क्षेत्र के लिए किए हैं और उनकी जीत भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाने में एक बड़ी भूमिका अदा करेगी।
केंद्र में जब जब जिस जिसकी सरकार रही, हरियाणा में भी उनकी ही सरकार बनी। अब भी केंद्र में भाजपा की ही सरकार है। हरियाणा वालों, भाजपा का कमल खिला दो, हरियाणा को आगे बढ़ाओ। मारा हरियाणा, नॉन स्टॉप हरियाणा।
हरियाणा विधानसभा चुनाव में अपनी मांगों को लेकर अनुसूचित जातियों से जुड़ी करीब 40 संस्थाओं की मांगों पर आधारित एक एजेंडा तैयार कर राजनीतिक दलों को सौंपा गया था। इसी संबंध में जानकारी देने के लिए आज चंडीगढ़ में दलित एजेंडा मिशन की ओर से एक प्रेस वार्ता का आयोजन किया गया। अपनी मांगों के संबंध में जानकारी देने के लिए अनुसूचित जाति, जनजाति व पिछड़े वर्गों के संगठनों के परिसंघ के प्रधान करमवीर सिंह बोध ने कहा कि उन्होंने राजनीतिक दलों से समाज के लोगों के उत्थान और उनकी समस्याओं को लेकर कुछ मांगे रखी थी। इनमें से कुछ को उन्होंने मान लिया है। वे उसी पार्टी को समर्थन करेंगे जिसने उनकी मांगों पर विचार कर उनके समाधान का भरोसा दिया है।
कांग्रेस को हमने अपने मुद्दों पर आधारित और घोषणा पत्र में जो मांगे डाली गई हैं उन घोषणा पत्रों को अध्ययन करने के बाद सभी पार्टियों का और जो हमने ये ज्ञापन, ये जो एजेंडा बनाया था घोषणा पत्र में, उन्होंने काफ़ी 80-85% हमारी मांगों को समायोजित किया है। लेकिन अब काफ़ी बड़ा परिवर्तन कांग्रेस में आ रहा है और हिस्सेदारी की बात जो राहुल गांधी जी कर रहे हैं।
हरियाणा जनसेवक पार्टी के संयोजक एवं महम विधानसभा से पार्टी उम्मीदवार बलराज कुंडू ने आज कई गांवों में चुनाव प्रचार किया। इस दौरान उन्होंने कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी को निशाने पर लिया। उन्होंने लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि चुनाव प्रचार अंतिम दौर पर पहुंच गया है। लोगों को विरोधियों की वास्तविकता और परिवारवाद के चंगुल से बचाना है।
के साथ अपने इस बेटे और भाई के साथ खड़े रहना। वादा करता हूं कि अब की बार जो आप जो यहां से संदेश देंगे वो संदेश एक एमएलए की जीत का नहीं होगा, वो संदेश पूरे हरियाणा प्रदेश में जनसेवा की सोच को फूल चढ़ाने का संदेश होगा। और इस प्रदेश के अंदर महम से एक ऐसी आवाज और चिंगारी जाएगी कि लोग मजबूर हो जाएंगे कि वो थोपे हुए और गुलाम लोगों को टिकट नहीं देंगे, वो जनसेवा की सोच के बलराज आपके बेटे जैसे लोगों को आगे लेके आएंगे।
केंद्रीय मंत्री मनोहर लाल आज नूंह जिले के फिरोजपुर झिरका व पुन्हाना विधानसभा से भाजपा उम्मीदवार नसीम अहमद व मोहम्मद एजाज के समर्थन में वोट की अपील करने पहुंचे। इस दौरान उन्होंने केंद्र व राज्य सरकार के कार्यों की सराहना करते हुए कांग्रेस पर तीखे हमले किए। उन्होंने कहा कि भाजपा ने पहले की सरकारों ने नूंह में पिछड़ापन बनाकर रखा, लेकिन हमने बिना किसी भेदभाव के नूंह में विकास के कार्य करवाए। हरियाणा के लोग भाजपा की सरकार बनाने जा रहे हैं। हरियाणा में पिछले 10 वर्षों में बिना पर्ची व खर्ची की नौकरियां दी गई हैं। कांग्रेस ने हरियाणा में शासन किया, लेकिन लगातार 3 बार सरकार नहीं बना सकी, जबकि भारतीय जनता पार्टी यह रिकॉर्ड बनाएगी।
फिरोजपुर झिरका की सीट पर भाई नसीम अहमद जहां हमारे प्रत्याशी हैं, ये पहले भी एमएलए रहे हैं, इनको जिताने की अपील करने के लिए मैं आया हूं। और यहाँ जितने भी हमने विकास के काम कराए हैं 10 साल में, हम हले एक भी हमारे पास विधायक यहाँ नहीं कभी आया भारतीय जनता पार्टी का, लेकिन मैं तुलना करता हूँ तो पूरे हरियाणा से ज्यादा काम यहाँ हुए हैं। और उसका कारण एक ये है कि कांग्रेस की सरकारों ने, ऐसे पहले और भी जो सरकारें रही हैं, उन्होंने इस इलाके को पिछड़ा बढ़ा के रखा। इस इलाके के लोगों को वोट बैंक इस नाते से ही और वो समझते रहे, वोट लिया, भाग गए, कभी आए नहीं। भारतीय जनता पार्टी पहली बार हरियाणा में आई, दूसरी बार आई और लगातार तीसरी बार आने का रिकॉर्ड ही भारतीय जनता पार्टी का बनेगा। और हाँ, सरकार जब बनेगी तो निश्चित रूप से मैं मान के चलता हूँ कि फिरोजपुर झिरका का हमारा जो प्रत्याशी है ये यहाँ से बड़े मतों से और विधायक बन करके हमारे पास आएंगे और विधायक बना करके यहाँ की जनता भेजेगी। आगे का काम हाईकमांड का है। हमारे।
चुनाव आयोग विधानसभा चुनाव के दौरान आदर्श आचार संहिता की पालना सुनिश्चित करने के लिए गंभीर है। इसी कड़ी में आज गुरुग्राम विभिन्न इलाकों में जिला प्रशासन की फ्लाइंग स्क्वाड टीम ने राजीव नगर, अशोक विहार, शीतला कॉलोनी आदि इलाकों में बिना अनुमति के विभिन्न उम्मीदवारों द्वारा खोले गए 8 स्थानों पर रेड की। एफएसटी टीम ने कुलदीप सिंह ने बताया कि रेड के दौरान बिना अनुमति के संचालित 7 कार्यालयों को बंद व एक जनसभा को रद्द करवाया गया। इसके बारे में भारतीय चुनाव आयोग के सामान्य पर्यवेक्षक नरेंद्र कुमार दुग्गा व व्यय पर्यवेक्षक कुंदन यादव को लगातार शिकायतें मिल रही थी। कालांवाली विधानसभा क्षेत्र के चुनाव पर्यवेक्षक जी क्रिस्ट किशोर कुमार और रिटर्निंग अधिकारी सुरेश रावेश की नेतृत्व में आज मतदाताओं को जागरूक करने के लिए अनाज मंडी में योग दिवस मनाया गया। प्रशासन ने कार्यक्रम में आए लोगों को 100% मतदान के लिए जागरूक किया। इस मौके पर चुनाव पर्यवेक्षक ने कहा कि आज गांधी जयंती के मौके पर जहां स्वस्थ जीवन जीने के लिए प्रेरित किया गया, वहीं 100% मतदान का भी संदेश दिया गया है। उन्होंने कहा कि प्रत्येक व्यक्ति इस मतदान में बढ़ चढ़कर हिस्सा ले और अच्छी सरकार चुने ताकि हमारा गांव, प्रदेश और देश तरक्की के रास्ते में और ज्यादा अग्रसर हो।
जयंती है, एक शुभ दिन है। हमारे देश से गांधी जैसा एक आदमी पैदा हुआ, वो दुनिया को शांति के बारे में ओके वो बोला। हमारा पूरा टीम का कोशिश ये है कि 100% मतदान हो। हर आदमी जिनके पास एपिक हो, जो एपिक में एनरोल हो, 18 साल से ऊपर होके उनके पास वोटर स्लिप हो, वो हरगिज विदाउट एनी फेल वो मतदान केंद्र जाके वोट डालो। वोट महत्वपूर्ण है।
इस योगा कार्यक्रम को आयोजित करने का, जिससे न केवल कालांवाली क्षेत्र के लोगों को स्वास्थ्य लाभ मिला, साथ ही मतदाता जागरूकता अभियान के तहत जो एक लॉ जगानी है कि प्रत्येक व्यक्ति को जो 18 वर्ष का हो चुका है उसको मतदान करना है। और जैसा एक आपने संकल्प लिया है कि कालांवाली क्षेत्र में हमें 100% मतदान कर कर एक नया रिकॉर्ड बनाना है, एक इतिहास रचना है।
समाचारों में आज इतना ही। नमस्कार।